महाभारत में एक दिन ब्रज के लोग देवराज इंद्र की पूजा करने जा रहे थे। तब श्री Krishna ने लोगों से पूछा, इंद्र की पूजा क्यों की जा रही है? ब्रजवासियों ने कहा, इंद्र वर्षा के देवता हैं, हम खेतीहर लोग हैं। तब श्री Krishna बोले, इंद्र वर्षा का देवता नहीं है, वर्षा तो प्रकृति कराती है, इंद्र तो उसकी व्यवस्था करता है, इसलिए इंद्र की पूजा नहीं करनी चाहिए। लोगों ने कहा, तुम्हारे कहने पर अगर हम इंद्र की पूजा नहीं करेंगे तो वे नाराज हो जाएंगे। श्री Krishna ने कहा, मैं इंद्र से सभी की रक्षा करूंगा। इसके बाद लोगों ने इंद्र की पूजा बंद कर दी। इस तरह देवराज इंद्र गुस्सा हो गए और उन्होंने बहुत तेज बारिश शुरू कर दी। वर्षा की वजह से ब्रज के लोग बहुत डर गए। तब श्री Krishna ने गोवर्धन पर्वत को उठाकर लोगों की रक्षा की थी। उस समय देवराज इंद्र ने देखा कि मैंने इतनी बारिश की, लेकिन ब्रजवासियों का कोई नुकसान नहीं हुआ। वे धरती पर आए तो उन्होंने देखा श्री Krishna ने छोटी उंगली पर गोवर्धन पर्वत को उठा रखा है और उस पर्वत के नीचे ब्रज के सभी लोग सुरक्षित हैं। श्री Krishna को इंद्र पहचान गए और बोले, भगवान, आपने ऐसा क्यों किया? मेरी पूजा बंद करवा दी। श्री Krishna बोले, इंद्र, आपका काम है वर्षा की व्यवस्था करना, लेकिन अपने कर्तव्य को पूरा करने के बदले आप खुद की पूजा करवाने की अपेक्षा रख रहे हैं। मेरी नजर में ये भ्रष्टाचार है। इसके बाद इंद्र ने श्री Krishna से क्षमा मांगी और लौट आए। तो इससे हमें यह सीख मिलती है दोस्तों कि हमारा जो कर्तव्य है उसे ईमानदारी से पूरा करना चाहिए। कभी भी कर्तव्य के बदले किसी से कुछ अतिरिक्त पाने की इच्छा करना गलत है। ये संसार हमारे वही काम देखता है जो दिखाई देता है, लेकिन भगवान हमारे उन कामों के बारे में जानते हैं जो दिखाई नहीं देते हैं। इसीलिए अपने अधिकार का गलत उपयोग नहीं करना चाहिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।